हाई एवरिवन आज मैं आपको फाइव इंपोर्टेंट फेक्ट पताने वाली हूँ तो वीडियो को ध्यान से देखें एक नवंबर 1966 से पहले हमिरपुर कांग्रा जिले की एक तहसील था और ये पंजाब का हिस्सा था पंजाब पुन्हें गठन के समय कांग्रा तथा अन्यकई पहाडिक शेत्र हीमांचल को सौंप दिये गए सन 1972 में पहली बार बागवानी कारल्य हमिरपुर में आया था हमिरपुर के लास नायक लाला राम को प्रथम विश्व यूद के अदम में साहस के लिए विक्टोरियक रास प्रदावन किया वे विक्टोरियक रास प्रापत करने वाले पहले हीमांचली थे वे हमिरपुर जिले के बोरंज के निवासी थे उन्हें यह पुरस्कार प्रथम विश्व यूद 1914 से 1918 के दौरान दिखाई गई विर्था के लिए प्रदाण किया गया था हिमांचली परदेश का मंडी जिला भारत का सबसे साफ सुथरा जिला है महाराष्टर का सिंधु दुर्ग दूसरे नमबर पर आता है हिमांचली परदेश का प्रतीक हिमांचली परदेश सरकार द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला आधिकारिक राज्य छिन है और इसे हिमांचे परदे स्वारा किये गए सभी आधिकारिक पत्रा चारों पर लगाया जाता है इसे हिमांचे परदे सरकार ने 25 जनवरी 1978 को राजे के स्थापना के समय अपनाया था तो कितनों को पहले से ही इन फैक्ट्स के बारे में बता था कमेंट करके बताएं और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करें थैंक यू